हेलो चो कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप सभी का एक बाद फिर से डाउटनेट की क्लास में तो बच्चो जैसे कि आपको मालूम है आच चुका है हमारा टर्म टू और टर्म वन में जो भी कम्या रह गई जो भी विक्नस रह गई अब कही न कही पर सभी के मन में हम सभी के अंदर जोज भर चुका है कि भाई टर्म वन का बदला हमें टर्म टू से लेना है देखे बच्छों आपके स्कूल्स में एक्जाम हुए होंगे स्कूल्स में आपने देखा होगा कि किसी के टर्म वन के एक्जाम में अच्छे मार्क्स आए है किसी के कुछ कम मार्क्स आए और term two के exam में अब हमें उन चीजों को क्या करना है बैलन्स बनाना है मतलब कि अगर term one में कोई कमी रह गई है तो term two से इसको पूरा भी करना है और term two में highest marks लेकर के अपने school में rank भी लेकर क्यानी है तो बच्चों आपकी एक बेतरीन rank लाने के लिए मैं आपका teacher अक्षय ग्रवाल आपकी help करने वाला हूँ आपको हम पढ़ाएंगे बेतरीन बेतरीन concept और सभी chapters को इतनी simple manner में आपको बढ़ाऊंगा कि आपके लिए बिल्कुल term two के सभी chapter साब बिल्कुल चुटकियों में हरा देंगे चीक है बचो तो भाई अगर मैं बात करूँ तो भाई पॉलिनॉमिल्स के साथ आज के lecture को बच्चों में start करेंगे ठीक है जैसे कि आपको बालों में कि पॉलिनॉमिल्स वाला जो chapter है ये आपके term two के syllabus में आएगा तो बच्चों इसी से हम सुरुआत करेंगे और सभी लोग बिल्कुल अलाटो करके बैठ जाए ये बहुत ही interesting class होने वाली है एक lecture में आपको इस chapter के सभी important concept सभी चीजे बच्चों मैं आपको cover करवा दूँगा बस आपको सिर्फ इतना करना है कि पूरे lecture को बहुत ही ध्यान से देखना है अगर आपनी lecture को अच्छे तरीके से समझा है पाए तो आपके सारे के सारे concept एक दम clear रहेंगे ठीक है बच्चों तो चलिए श्टार्ट करते हैं तो क्या सारे बच्चे रेडी हैं जल्दी से मुझे comment box में लिख करके बताएए जल्दी से जो भी बच्चे class में आचुके हैं comment box में आपको थमसब लिख करके बोल देना है उसके बाद बच्चों दो दिन आपकी class होगी फिर उसके बाद एक बेतरीन हम live quizzes करेंगे जिसमें बहुत ही जाद आपको मज़ा आएगा बहुत ही मज़ेदार तरीके से chapters के questions को हम solve करेंगे जिसमें हम आपका knowledge test भी करेंगे तो बच्चों पहले आपको यह जो दो लेक्चर होने वाले है आज का यह lecture number one है इसके बाद जो लेक्चर number two आएगा देन बच्चों उसके बाद आपका knowledge test भी होगा तो भाई बिलकुल अच्छे से दोरों lectures को देखना है उसके बाद knowledge test में आपका चुटकियों में पता चल जाएगा कि किसने कितनी अच्छी उपाई करी थी तो क्या सारे बच्चे ready है जल्दी से मुझे बताईए बहुत ही ब बेटा इसके अलावा मैं अगर बात करूं तो class 10th में भी polynormals आपका second chapter है आपने class 10th में से किसी ने book देखी class 10th की उसका भी second chapter बेटा polynormals है और जो कुछ भी आप 9th standard में पढ़ते हो वो सारे के सारे concept आपको class 10th में भी use करने पढ़ते हैं तो जो बच्चे इसमें अच्छी से cover कर लेता है उसको 10th में बिल्कुल भी problem नहीं होती है बच्चो बिल्कुल बिल्कुल आसानी से आपको लगेगा वाउ सर कितना interesting chapter है आप ऐसा बोल के जाओगे ठीक है बच्चो तो सारे बच्चे ready है energy से भर जाए एकदम जोस के साथ बैठेंगे और पूरी class में actively participate आपक करेंगे degree of polynomial उसके बार बच्चो zeros of polynomial then remainder theorem उसके बार factor theorem and factorization of polynomial यह तो बच्चो पॉलिनोमल हो गया है जिसमें factorization वगरा करने वाले हैं उसके बार बच्चो आपका remainder theorem और factor theorem इस पर based question पूछा जाता है दूसर आपके बार algebraic identities का use करके question आता है अब exam में marks का weightage कितना है बेटो तो यहाँ पर अगर बच्चो मैं बात करूं तो marks का weightage इस chapter का आपका basically अगर case study based question आ गया तो बिलकुल five marks तो इससे पक्के है otherwise मैं बात करूं तो यहाँ से five two seven marks का बच्चों आपके exam में वेटेज है बनलब की one of the most scoring chapters में से एक है बच्चों one of the most scoring chapters और importance तो मैंने आपको बता ही दिये चले बच्चों तो start करते हैं सबसे पहले आज के topic में आज के इस lecture में क्या क्या बच्चों मैं आपको cover करने वाला हूं इस lecture में बच्चों आपको polynomial in one variable क्या होते हैं इसके बारे में पता चलेगा degree of polynomial zeros of polynomial remainder theorem, factor theorem and factorization of polynomial यानि कि सारी कि सारी चीजे बेटा आज के इस lecture में तुम्हें देखने को मिलने वाली है तो बिन टाइम वेश्ट कियो है बच्चों start करते हैं सबसे पहले polynomial का general form क्या होता है क्या होता है polynomial किसको हम बोलते हैं polynomial बच्चों आप लोग ने class 8th student में algebraic identities पढ़ी थी सभी ने पढ़ी हुई ये बच्चों algebraic identities आप लोग class 8th में पढ़ कर किया हो तो बच्चों जैसी कि for example अगर मैं बात करूं मैंने आपके सामने एक लिख दिया कि x square plus मे one upon x square ये क्या बच्चों इसको हम algebraic identities बोलते हैं यहाँ आप एक स्कॉयर एक टर्म है दूसरा one upon x square है तो इस algebraic identities में बच्चों दो टर्म है तो basically अगर मैं बात करूं तो polynomials भी एक ऐसी algebraic identities होती है या sorry algebraic expression होता है समझ यह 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 यहाँ पर x की power क्या है बच्चों आप बोलोगे 2 यहाँ पर बोलो कि x की power क्या है तो हो सकता है कि आप पर से काफी सारे बच्चे बोले कि सर यहाँ भी x की power 2 है लेकिन मैं बोलूं कि अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं कि x की power 2 प्लस में x की power minus 2 तो जो पहला टर्म है हमारे पास उसमें x की power 2 बोलोगे और दूसरे टर्म में x की power आप बोलोगे यह माइनस कर तो यह बेसिक लिए एक एलड़ेबरिक एक्स प्रेसेन हां ठीक है ब्चो अब पॉलिर्स एपलिर की जो power होती है बच्चों मों क्या होती है whole number होती है और अगर हम one variable के polynomial की बात करें ठीक है बच्चों अगर हम बात करें बच्चों one variable के polynomial की तो one variable का polynomial वो होगा जिसमें केवलो केवल एक variable हम use कर रहे होंगे ठीक है बच्चों तो एक general form समझ लेते हैं कि पॉलिनॉमल का जनरल फॉर्म क्या होता है तो यह होता है बच्छों आपके पॉलिनॉमल का जनरल फॉर्म प्लस में एन माइनस वन इन्टू में एक्स तू दी पावर एन माइनस वन प्लस में डॉट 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 यह हमारा यह बच्छों हमारे पास क्या होता है पॉलीनोर्मल का जननल फॉर्म होता है .ं़ होता है बच्छो यह पॉलीनोर्मल का जननल सुर्म होता है बीच में यहाँ पर अगर पमें बत करें ४्यूँ ना, ज civ काुट का ही है , आपको बता देता हूँ कुछ एक्जाम्पल लिख करके बता तो जैसे कि नमबर वर एक एक्जाम्पल ले लिया मैंने PX equal to देखे गर बचो X square plus में 2X plus में 1 ये भी क्या बचो एक polynomial है another example ले लिया PX equal to X cube minus में 2X square plus में 3X plus में 2 ये भी बच्छो आपका एक polynomial है या फिर बच्छो मैंने लिख दिया PX equal to 5 ये भी आपका एक polynomial है या फिर मैंने लिख दिया PX equal to 0 ये भी बच्छो आपके पस एक polynomial है ये सब हमारे पस polynomals के example है ठीक है प्चो अब जैसे कि आपके मान में कोशन आ रहोगा कि सर PX equal to 5 है तो यहाँ पर तो X कोई variable है ही नहीं तो क्या ये भी एक polynomial है जी हाँ बेटा यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ 5 इंटू में X to the power 0 तो इस polynomial का हम constant polynomial बोलते हैं आगे पर ये चीज में आपको बता दूँगो ठीक है प्चो आगे पर जब हम classify करेंगे पॉलीनॉमल को अलग अलग नेम से बुलाएंगे तब हम यहाँ पर classification में पॉलीनॉमल की naming भी करेंगे कि किस पॉलीनॉमल को किस नाम से बुलाए जाएगा भाई है ना पढ़ना है तो उसको नाम तो याद रखना पड़ेगा तो उसकी naming के बारे में भी हमें भी discuss करेंगे यानिकि टाइपस ऑफ पॉलीनॉमल में तो बच्चों यह सभी एक्जाम्पल्स किसके हैं पॉलीनॉमल के एक्जाम्पल्स हैं सबसे important point note करिएगा पॉलीनॉमल में जो आपका variable होता है उसकी जो पावर होती है ना उसकी पावर हमेसा एक होल नंबर होती है जैसे कि यहाँ पर एक्स की पावर गावर टवट यहां पर एक्स कि पावर गहँे तो हमेसा पॉलीनॉमल की मेन एक्स की जो पावर होगी वह क्या होगी आपकी होल नंबर होगी पताइग जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में यह लिखकर frig स्गर की बताईये तोقتlike oui ह वण exact 152 नंत्य में क्या ये आपका एक polynomial होगा जल्दी से मुझे comment box में लिख करके बताईए तो रंत comment box में लिख करके बताईए क्या x cube plus में x to the power 1 by 2 plus में 5 आपका एक polynomial होगा नहीं होगा बिल्कुल सही जवाब बच्चों क्यों नहीं होगा इसका region क्या है बच्चों जल्दी से नंबर है इसका मतलब क्या हुआ कि ये कोई number रही एसलिए पॉलिञार ABC नहीं होगा separate वैरीबिल वैरियर वाय जो ठीजिए पावी सिर्वह रिख्क है और से प्रफ़ःजां किया लगता हूं अक्ष्य करन एक सर्वे हो सकता है कि पॉलीनोम से हो था यो के नाम से बुल आने वर्यभाई पई य की नाम से ब poverty धूबहाई नाम से मूला बहुत ही बढ़िया चलिए तो अब बच्चों ये तो हो गया हमारे पास पॉलीनॉमल का जन्रल फोग अब अगर मैं आप से पूछो टाइपस ऑफ पॉलीनॉमल के बारे में कि भाई पॉलीनॉमल की टाइप क्या क्या है जैसे कि मैंने भी आपसे कुछ बताया थे कि basis of number of terms या तो हम number of terms के basis पर polynomial को define कर ले दूसरा on the basis of degree degree क्या होती है बच्चों कोई polynomial आपके पास है उस polynomial में जो variable हम use कर रहे हैं उस variable की जो highest power होगी जो सबसे बड़ी power होगी उसको हम क्या बोलेंगे degree of polynomial बोलते हैं तो degree और number of terms के basis पर हम polynomial के types को define कर सकते हैं जैसे कि बच्चों पहली number में अगर मैं बात करूं फ़र्ष्ट category में क्या आता है सबसे पहले समझते हैं फ़र्ष्ट category में ध्यान से समझेगा बच्चों क्या आएगा सबसे पहले अगर मैं आप से बोलो कि सपोस्ट को एक polynomial आपके पस P1 of X है जो लिखा हुआ है मापस सिर्फ और सिर्फ 2X ठीक है बच्चों तो इस expression में इस polynomial में केवल केवल एक term है number of term is 1 तो इस type के polynomial को बच्चों हम बोलते monomial क्या बोलते हैं बच्चों उसको हम बोलते हैं monomial ठीक है बच्चों दूसरा एक polynomial P2 of X लिख दिया मैंने जिसमें लिख दिया आपके पास 2X प्रस में 5 तो जब दो टाम्स होंगे तो इसको बच्चों बाइनॉमियल के नाम से बुलाएंगे ठीक है similarly 3 टम्स अकर मैंने लिख दिया आपके पास P3 of X number of term अकर 3 है तो बेसिकली हम जैसे की लिख दिया मैंने आपके पास 2X स्क्वाइर प्रस में 7X प्रस में 5 तो बेसिकली इसको हम ट्राइनॉमियल बुला सकते हैं ठीक है अगर हम number of terms के basis पर नेमिंग करें तो monomial, binomial, trinomial और so on हम आगे पर जब number of terms जादा बढ़ जाते हैं तो फिर उसको usually हम polynomials बुलाने लग जाते हैं ठीक है बचो ठीक है एक तो यह तरीका हो गया कि polynomials कैसे आया polynomials का मतलब है कि जब number of terms किसी algebraic expression में अगर हम बोलना है कि greater than 3, 3 से जादा चले गए तो हम उसको एक general polynomial बोलने लग जाता है otherwise कि यवल एक term तो monomial दो term से तो binomial 3 term से तो trinomial बोल करके बुलाके काम चला लेते हैं यह तो बचों हुआ किसमें जब number of terms के basis पर हम बात करते हैं जब number of terms के basis पर हम बात करते हैं दूसरा बचों हम बोल सकते हैं कि जब on the basis of degree degree के basis पर जब हमारे पास कोई polynomial है उस polynomial की degree को देखे for example जैसे की ध्यान समझेगा आपके पास एक polynomial लिख दिया मैंने 2x के वल 2 लिख दिया suppose करो आपके सामने एक polynomial लिख दिया प x equal to 2 अब आपसे मैं पूछू कि बताइए इस polynomial की degree क्या है तो आप कहोगे सार ये तो समझ में नहीं आ रहा यहाँ पर तो कोई variable ही नहीं है तो मैं कहूँगे काम करो ना आप लिख सकते x की power यहाँ पर 0 अरे वाँ अब तो ठीक है अब x का term भी आगा x to the power 0 क्या होता 1 होता है अब अगर मैं आपसे और 0 degree के polynomial को बच्चों किस नाम से बुलाते हैं constant polynomial की नाम से बुलाते हैं किस नाम से बेटा constant polynomial की नाम से बुलाते हैं दूसरा बच्चों हमने ले लिया px equal to suppose करो आपके पास 2x plus में 5 2x plus में 5 यहाँ पर variable x है variable x की highest power आपको क्या दिख रही है variable x की आपर highest power आपको 1 दिख रही है तो इस polynomial की degree की अगर बच्चों मैं बात करूँ तो इसकी degree क्या होगी बेटा 1 होगी और इस polynomial को बच्चों linear polynomial के नाम से बुलाते हैं क्या बुलाते हैं linear polynomial के नाम से बुलाते हैं ठीक है बच्छों ठीक है यह समझ में आ गया उस्सी तरीके से बच्छों एक पॉलिनॉमल मैं आपके पास पी एक से लिग दिया सब पॉसको रहे पी वन है पी टू है पी थी अलग अलग कर देता हूं थ्री एक्स स्क्वाइर प्लस में फोर एक्स प्लस में फाइब यहाँ पर वैरियेबल एक्स की पावर क्या है सब्से यादा वैरियेबल एक्स की पावर क्या है आपके पास आप देख पार हो वैरियेबल एक्स की जो हाईएस्ट पावर है हाईएस्ट पावर पूरे एक्सप polynomial बोलते हैं, क्या बोलते हैं बैटा? quadratic polynomial बोलते हैं चलिए, ठीक है बचो, इसी तरीके से क्वाधेर्टिंशंग कोई पॉलिनॉमन है, जिसकी degree 3 है, उसको हम cubic polynomial बोलते हैं तो in general, 0-degree, 1-degree, 2-degree, 3-degree तक define अच्टे करते हैं, फिर उसके बाद लार्मल भी हुमजको कौरिख उसके बाद हमसको पॉलियुकी गिरी के टॉम सब्हेर मुसकी नैमिंग नहीं नहीं ये जिए अर्फ ये चलिक बताये गांतbildung और कुविंक अर्ड些 से एक बार क्लास को लाइक जरू से कर दें बार बहुत ही बढ़ियां तो यह तो बेसिकरी बच्चों टाइपस ऑफ पॉलिनॉमेल हो गया नमबर अफ टम्स के बेसिव पर डिगरी के बेसिव पर हम कैसे कैसे नेमिंग कर सकते हैं चले इसके बार बच्चों अगर मैं बात लिख रहा है तुरंट आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना अंसर लिकर के बताएंगे देखे कोई भी बच्चा स्पैमिंग नहीं करेगा आपको सिंपली अपना अंसर लिकर के बताना है ताकि मुझे पता चल जाएगा कितने बच्चों कि क्या अंसर से हैं देखे आचुका है बच्चों बताएगे कौन सा आपका पॉलिनॉमेल है ओके बच्चों वेरी गुड अब देखते हैं यहाँ पर अगर हम बात करें तो एक्स स्क्वाइर माइनस फाइव एक्स प्रस में 4 स्क्वाइरूट एक्स की पावर यहाँ पर बिटा वन बाई टू हो गई तो यह पॉलिनॉमेल नहीं होगा एक्स की पावर यहाँ पर 3 बाई 2 होगा यह भी नहीं होगा एक्स की पावर 1 बाई 2 एक्स की पावर माइनस बाई 2 यह भी नहीं होगा स्क्वाइर रूट 2 इंटू में x स्क्वाइर माइनस में 3 स्क्वाइर रूट 3 इंटू x प्लस में स क्वाई रूट 6 ये क्या बच्छों आपका पॉलीनॉमल है बिलकुल सही जितने भी बच्छों ने ऑप्शन नमबर डी बताया है वो बिलकुल सही आंसर है बहुत ही बढ़ियां अगला कुशन देखते हैं बच्छों डिगरी ओफ एक्स्टू दी पावर 6 माइनस में 2 एक्स्टू दी पावर 10 इसकी डिगरी क्या होगी जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर के बताईए कमेंट बॉक्स में सभी बच्छों के आंसर साने चाहिए कि भाई एक्स्टू दी पावर 6 माइनस में 2 एक्स्टू दी पावर 10 की डिगरी क्या होगी इसमें वेरीयबल एक्स की हाइस्ट पावर क्या नज़र आ रही है सोच ये दिमाग लगा ये जल्दी से अंसर करिए बिलकुल वही जवाब बहुत सारे बच्चों ने अंसर कर दिया बिल्कुल सही हाँ जी बचो एक्स की Highest पावर यहां पर 10 है इस पॉलिनोर्मिल के डिगरी बेटा आपके पास 10 हो जाएगी क्लियर है इस पॉलिनोर्मिल की डिगरी आपके पास 10 हो जाएगी अगला कुशन बच्छों देखते हैं डिगरी आफ और कॉंस्टेंट पॉलिनोर्मिल अभी अभी मैंने आपको बताया था अभी अभी मैंने आपको बताया था कि constant polynomial की डिगरी क्या होती है जल्दी से बताए ए बी सी डी में से कौन सांसा correct comment box में तुरंत answer लिखते जाओ तुरंती बच्चो comment box में answer लिखते जाए क्या होगी constant polynomial की डिगरी very good बच्चो constant polynomial की डिगरी सेवन ले लो पी एक्स एकल टो 1000 ले लो यह सब के सब constant polynomial से सब की डिगरी हमारे पाद जी रो होगी very good इसके बार बच्चो डिगरी ओफ जीरो polynomial अब इस question में बहुत सारे बच्ची फस जाते हैं this is the one of the most important question बच्चो one of the most important question है बच्चों यह आपके exam में आने वाला इसमार कि बाई degree of zero polynomial क्या होता है zero polynomial की डिगरी क्या होती है जल्दी से मुझे बच्चों बता ये comment box पे बहुत ही बढ़िया बहुत ही बढ़िया बहुत ही बढ़िया जल्दी डिफाइन नहीं होती है नोट डिफाइन होती है बिलकुत नहीं बच्चों डिगरी आफ जीरो polynomial is not defined क्यों नहीं डिफाइन होती अभी इसका reason मैं आपको बताने वाला हूँ सारे बच्चे focus हो करके एक तो अलाट हो करके बैठ जाईए डिगरी आफ जीरो polynomial is not defined 0 polynomial किसको बोलते हैं सबसे पहले तो ये question मतल़ा है सर 0 polynomial क्या है अगर आपके पास को polynomial PX is equal to 0 है तो इस polynomial को वेटा हम बोलते है आपका 0 polynomial क्या बोलते है इसको हम बोलते है जीरो polynomial clear het यह होता है susceptory polynomial अब अगर हम आपसे पूछू कि भाई यह बताओ इस 0 पॉलिनॉमिल में आप 0 into x की पावर 1 रग दो, 0 into x की पावर 2 रग दो, 0 into x की पावर 100 रग दो, 0 into x की पावर 1000 रग दो, कुछ भी रग दो, लेकिन add time हमको मिलने वाला क्या है, 0 ही मिलने वाला है, है ना, क्योंकि 0 के product में जो भी होगा 0 की डिरी को define नहीं कर सकते, तो note कर लिजेगा अपनी notebook पर बहुत important है, कि degree of 0 polynomial is not defined, क्या होगा बच्छा, not defined, बिलकुल सही, option number 10 का right answer है, ओके चलिए, आगे पर बच्छों बात करते है, value of a polynomial पर, कि भाई पॉलिनॉमिल की value का क्या मतलब है, जैसे कि बच्छों अगर मैं बात करूं कि भाई आप बताइए, अगर इस पॉलिनॉमिल में X के place पर वन रत लेता हूं, अगर इस पॉलिनॉमिल में X को 1 से replace कर देता हूं, तो P1 equal to 5 into में 1 की power 3, minus में 2 into में 1 to the power 2, plus में 3 into 1, minus में 2 आएगा, clear अब चों, तो ये बनेगा हमार पस 5 minus में 2, plus में 3, minus में 2, तो कि अब की P of 1, P1 की value क्या आ गई विच्छो 4 आ गई, तो हम क्या बोलेंगे, hence at X equal to 1, at X equal to 1, value of polynomial, value of polynomial, क्या बोलेंगे में विटा, value of polynomial is 4, बिलकुल सही, value of polynomial is 4, है रहा बच्छो, तो X equal to 1 पर value of polynomial क्या होगा, हमारे पास 4 निकल कर के आएगा, clear है कि नहीं के लिए जल्दी से मुझे comment box में लिख करके बताए, अगर मैं आप से पूछो कि बताओ, X equal to 2 पर polynomial की value क्या आएगी, बताओ जल्दी से, X equal to 2 पर polynomial की value क्या आएगी, तो आपने X equal to 2, polynomial में रख दिया, तो P2 की value आएगी, क्या, 5 into 2 की power 3, minus में 2 into में 2 की power 2, plus में 3 into में 2, minus में 2, तो यह बनेंगा 2 की power 3, मतलब 8, 8, 5, जा 40, 2 की power 2, यह निकी 4, 2, जा 8, 3, 2, 6, minus में 2, तो solve कर लेंगे, बत्चों, तो कितना आजाएगा, जल्दी से बताओ, 46 आगया है यहां से, और 8 plus 2, 10 आगया, minus का 10, तो answer आएगा, 36 बेटा, कितना आएगा, तो X equal to 2 प polynomial, क्या बोलते हैं बेटा, value of polynomial बोलते हैं, एकदम clear हो रहा है concept, जल्दी से अगर clear हो रहा है, तो class को तरन तो like करते जाना है, class को like नहीं छोड़ना है, बिलको like बटन पर प्रेस कर दो, ठीक है बचों, और channel को subscribe नहीं किया, तो आज ही channel को subscribe कर दीजे हमारे, चलिए, तो यह बच्छों हमारे पास 36 निकल करके आगए, clear है, बहुत ही बढ़ियां बच्छों, okay, very good, तो यह कहलाते हैं बच्छों, value of polynomial, कि कोई भी real number है, उस real number को x से replace कर दो, तो जो आएगी उस real number for polynomial की value आगई, clear है, बहुत ही बढ़ियां, अब जैसे कि बच्छों, zeros of polynomial का मतलब क्या ह होता है, zeros of polynomial, let's suppose आपके पास एक example लिया, मैंने px equal to x square minus में 3x plus में 2, यह आपके पास एक polynomial है, ठीक है बच्छो, x square minus में 3x plus में 2, अब अगर मैं आप से पूछो, कि अच्छा मुझे बताओ, कि x equal to 1 per p1 क्या आएगा, बताओ जल्दी से, x equal to 1 put करने पर polynomial की value क्या आएगी, तो x equal to 1 put किया आपने, तो 1 square minus का 3 into में 1 plus में 2, तो भाई सब यह तो बन गया 3 minus का 3 equal to 0, अरे वाँ, x equal to 1 per polynomial की value 0 है, x equal to 1 per polynomial की value 0 है, और अगर ऐसा होता है, तो हम x equal to 1 को क्या बोलते है, इसको हम बोलते है, this is the 0 of polynomial, यह बेटा क्या होता आपके पास, polynomial का 0 होता है, नोट कर लेना, यह क्या होता है, बच्छो, polynomial का 0 होता है, ठीक, x equal to 1, आपने, polynomial में रखा, polynomial की value 0 आ गई, अगर x equal to 1 रखने पर polynomial 0 मिला, तो हम बोलेंगे, 0 polynomial, ठीक है बच्छो, सपोस्कोर यहाँ पर मैंने, x equal to, आपके पास रख दिया होता, 2, x equal to 2 रख देता हूं, तो polynomial की value देख सब्समें 2, अरे वा, यह तो 6 minus 6 equal to 0 मिल गया, अरे वा, इसका मतलब क्या हुआ, x equal to 2 भी तो हमारे, polynomial का 0 हो गया, तो this is alpha 0 of polynomial, यह भी क्या हो गया बच्छो, यह भी polynomial का 0 हो गया, clear रे बच्छो, नोट करते जाएगे, यह भी क्या हो गया, 0 of polynomial हो गया, यह basically बच्छो निकल क कि आता है, कि वो real numbers जिसको, जिस पर polynomial की value 0 हो जाती है, उन real numbers को हम, 0 of polynomial बूलते है, ठीक है, वो real number जिस पर polynomial की value 0 हो जाती है, ऐसे real numbers को हम, क्या बोलते है, 0 of polynomial बोलते है, clear बच्छा, समझवें आ गया, clear concept, चले बच्छो यह तो concept हो गया, 0 of polynomial का, अब अगर मैं बात करो, जै जैसे कि आपके सामने questions हैं, ठीक है बचो, ये तीन questions हैं, अब आपको यहाँ पर बताना है, कि भाई, x equal to minus में 1 by 3, क्या, इस polynomial px का 0 है, चेक करना है आपको तो क्या करोगे, आप x की value को जाकर के polynomial में रख दोगे, ठीक है बचो, तो x equal to minus में 1 by 3 रखा, तो 3 into में minus में 1 by 3, plus मे 1, अरे बा, 3 से 3 cancel, minus 1 plus 1, 0 आगया, बिलकुल सही भाई, ये तो polynormal का 0 हो गया, x equal to 4 by 5, रखो, 5 x minus में पाई है, x equal to 4 by 5, रखो के 0 आएगा, क्या, रख कर के चेक करो, 5 से 5 cancel, 4 x minus 4, क्या आएगा, 4 minus में पाई आएगा, 0 नहीं आएगा, तो ये polynomial का 0, नहीं है, x equal to 1, पुट minus 1 का square minus का 1, 1 minus 1, again 0, यानि कि ये भी क्या है, इस पॉलीनॉमल के 0 है बच्चों, तो इसका मतलब है कि भाई, x equal to minus 1 by 3, इस पॉलीनॉमल का 0 हुआ, x equal to 1 and minus 1, हमारे इस पॉलीनॉमल का 0 हो गया, clear है बच्चों, जल्दी से comment box ने लिख कर के बताएगे, सब को clear है, ये हो गया question है आपके सामने, 0 of the 0 polynomial, अब ये बहुत important question है बच्चों, जल्दी से बताएगे, most important question है, सभी बच्चे comment box में answer लिख कर के बताएगे, कि भाई, 0 of 0 polynomial क्या होगा, 0 of 0 polynomial क्या होगा, सोचके बताएगे, 0 of 0 polynomial, 0 का 0 क्या होगा, बताएगे, 0 का 0 क्या होगा, डबल 0 होगा, चलिए बताएगे, 0 of the 0 polynomial, 0 polynomial का मतलब हुआ, कि PX equal to 0, अब आपको बताना है, कि इस polynomial का 0 किसको बोलेंगे, कौन, किन को हम इस polynomial का 0 बोलेंगे, 0 को बोलेंगे, 0 को बोलेंगे, 0 को बोलेंगे, 0 किसी भी real number को 0 बोल सकते है, या फिर not defined, या फिर डिफाइन नहीं होगा, बता चलिए, जल्दी से बताएगे, comment box को दिख जाना चाहिए, सभी बच्चों के comment line से आ जाने चाहिए, क्या होगा भई हमारे पाद 0 of 0 polynomial, अरे वाँ चलो भई, अब मेरी बारी या मैं बताता हूँ, सभी बच्च अब ध्यान से focus हो करके सुनना, ठीक है, अपने concentration को, अपने focus क इधर मेरी तरफ लेकर के आ जाईए, आ जाईए बच्चों सारा focus इधर लेकर के, देखो, ध्यान से देखो इस board पे, कि भई 0 polynomial क्या है, प x equal to 0, अगर मैं इस polynomial में x equal to 1 रखता हूँ, तो बताए यह polynomial की value क्या आएगी, 0 आएगी, मतलब की P1 भी 0 मिलेगा, P2 भी 0 मिलेगा, कुछ भी रख दो, P equal to 5000 भी रखोगे, तब भी 0 मिलेगा, यानि कि कोई भी real number, आप polynomial में रख रहे हो, पॉलिनॉमल की value तो हमें सा 0 हैने वाली है, कोई भी real number रख रहे हो, मतलब कि अगर हम मैं बात करूं, तो any real number can be the 0 of a polynomial, तो any real number, कोई भी real number, हम बोल सकते हैं बच्चों, कि 0 polynomial की, जो 0 होता है, वो कोई भी real number हो सकता है, any real number, ठीक है बच्चों, 0 of 0 polynomial is any real number, कोई भी real number हो सकता है, समझ गए बच्चों, क्लियर है, याद रखिएगा, बहुत ही confusing questions है, काफी सारे बच्चे इसमें confused होकर के, गलती करके आते हैं, मैंने 10th class के बच्चों तक से related question आया था, तो आप लोगों के लिए अगर ये मैं आपको पढ़ा रहूना, तो भाई इस्तना तो advantage मिलना चाहिए, कि 10th standard में अगर आप कहीं भी पढ़ लो, मुझ से पढ़ लो, कहीं भी पढ़ लो, द्वार अगर मैंने पूछ लिया, या किसी ने भी आप से पूछ लिया, आप कांसर सही होना चाहिए, क्योंकि आप को ये चीज़ बताई गई है, और सब को नहीं बताई जाती है, ठीक है बचो, सारे बच्चे ध्यान से समझेगा, ठीक है, चलिए, आगे पर बच्चे बच्चे बच्चों, डीवीजन अलगुरिदम फार पॉली नॉमल्स, पॉल है, ठीक हो घ्या जाता है, सब्सक्त BILL यहां पर ऊपर वन आगिया, तो हम टुको क्या बोलते हैं, टू कको बेटम बोलते हैं, आपका डिवाइजर ठीक है जिसको डिवाइड कर रहे हैं उसको डिवाइडेंड बोलते हैं क्या बोलते हैं उसको डिवाइडेंड बोलते हैं जो हमारे पास मिला वो हमारे पास क्या कोशन्ट होता है क्या होता बेटा वो कोशन्ट होता है और जो बच गया उसको हम रिमेंडर बोलते हैं उसको हम क्या बोलते है तो एक्शल में यही तो basically अगर मैं बात करूं तो division algorithm है क्या? divison algorithm बच्चों उब से तरह बोलती है कि बई जिसको divide कर रहा वो divided होगा जिस से divide कर उसको divizer बोलते है जो नकल की है वो quotient और जो बच क्या वो तो अपका डिवाइदा होता है वो क्या होता है ज्यान समझेगा डिवाइदेंट चैए dan स्थावनगेए चाहां ढगारेंदे डिवाइदा रदीवाइजर इनडू में कोशंक रापविंटे रिमींडर दू मेंна है remainder के equal होता है और remainder क्या बीटा वन है तो अगर आप देख सकते हो कि जो divided है वो डिवाइजर into quotient plus में remainder के equal है किसके रचो तो यही तो basically हमारे पर division algorithm होती है बीटा यही तो हमारे पास क्या होती है इसी को बच्चो हम division algorithm बोलते है कि जो डिवाइजर होता है जो को जो बताऊंगा पॉली नॉमेल्स के लिए यही डिवीजन algorithm follow होती है पॉली नॉमेल्स भी इसी डिवीजन algorithm को follow करते हैं तो जल्दी से बच्चों जा करके पहले तो इसको आपको note कर लेना यह concept फिर मैं आगे बश्ट आगे पर start करता हूँ चले बच्चों तो यह basically हमने देख लिए आपका कि कैसे numbers के लिए डिवीजन algorithm आपके apply होती है चीक है अब यही algorithm अगर हमें polynomals के लिए apply करनी है तो polynomals में क्या करते सिंपल से काम बस polynomals को division polynomial को कैसे divide करते हैं वो बस हमें आपर आना चाहिए देखते बच्चों जैसे कि हाँ पर आपास polynomial एक तो इसको पोलेंगे इसको बोलेंगे इसको डिवाइडिन और यह हमारा होगा आपका डिवाईजर ठीक है बच्चों तो अब यहां पर बेसिक लिए अगर क्रों देखें तो क्या हो जाएगा। तो अब अगर इसको हम डिवाइट करते हैं आ पर द्यार। समझेगा तो श्म बढंगा एको बढ्र एन कमा ये कि तो एकश माइन देवाइड किया किसको बच्छो ट्री एक्ष टू दी 4 को माइनस में आपके पास 4 x cube को माइनस के आपके पास 3 x में माइनस का वन ठीक है बच्वो इसको अब डिवाइट करने माने बिलकुल ध्यान से समझना आपको एक एक को division करने में problem आती मुझे comment box में लेकर के बताईएगा आप में से कितने अपडियंक दो करने में problem phase होती हैं वो सभी भथि दो he comment box में लिए करके बता है और अगर ऐसे जादus धर बट इस problem को face करते हैं तो especially he cancade के डिवीजन पर बेश्ट एक अलग से वीडियो में आपके लिए बनाऊंगा फिर ठीक है तो जरूर से कमेंट बॉक्स में लिखकर के सभी लोग बताईएगा ठीक है चली तो बच्छो डिवीजन पहले तो मैं आपको एक्स्प्रेंट कर देता हूं कैसे करना है फिर अगर प एक छोटी सी बात याद रखेंगा यहाँ पर हम करते क्या है कि जो हमार पर डिवाइडेंट हो जो डिवाइजर है उसको हम एक्स की डिक्रीजिंग पावर के फॉर्म पर लिखते है जैसे की पावर 4 है 3 है 1 है ठीक है और लेडी था तो कुछ करने की जूरत नहीं पड़ी अगर पावर आगे पीछे है तो हमें से डिक्रीजिंग ओडर में उसको आपको लिखना है ठीक है बचो चलिए तो अब यहाँ पर अगर हम इसको डिवाइड करते है बच्चो तो क्या आएगा देखिएगा इसको से कैंसल किया यहाँ पर आया 3x to the power आपके पास 3 आगया ठ हमारे पाट जो कोशन्ट का फर्स्ट तर्म है वो 3x क्यूब होगा अब 3x क्यूब का पूरे एक्स माइनस वन में मल्टिप्लाई कर दो तो 3x to the power 4 माइनस में बच्चो आपके पास 3x क्यूब आएगा अब यहाँ पर बच्चो हम सब्ट्रेक्ट कर देंगे तो क्या निकल क करेंगे आएगा देखिए सब्टेक्क किया यह माइनस ये प्लस यहाँ पर आएगा बच्चो माइनस में आपके पास x qbl और यह माइनस में आपके पास 3x किए अब देखिए अभर हमारे पर ही हमारा डिवाइन अप माइनस में एक्स एक्स क्यू दिवाइट करते हैं तो किठना आता है बच्छो माइनस में एक्स कोईर आता है तो कोशंड का जो नेक्स्थ यish多 मा वह हो मैनस 3x और यह क्या बनेगा मैनस में x स्कॉइर मैनस में आपके पास 3x मेल बचो मैनस में यहां पर आया बच्छो प्लस का साइन यहां पर माइनस का यह कैंसल आउट और यह बन गया हमाँ पस माइनस का फॉर एक्स और माइनस का वन ठीक है बच्छो अब क्या करेंगे यहां पर माइनस का फॉर एक्स है तो माइनस के फॉर एक्स को आप इस से एक्स से डिवाइड कि ग्यां गताना है बचो मैनस मेंась वो गया तो मैनस का फूर से अरुचो्ष ऑने से काम प्रिक्ष कॉर पकट्साथ और देते हैं बाइज वर are कि प्लस में यह माइनस में तो रिमेंडर की आ। माइनस में 5 माइनस में 5 बच्छों को माइनस में 5 तो बच्छों ये हमारे पास क्यों इसको हूं बोलते हैं रिमीन दर क्या बोलते है बॉलते है रिमीन दर ठीक तैस तरीके से यह डिवाईजर हुआ यह डिवाईडいます कॉशन हुआ और यह रिमीडर रहो प्लाची तो इसको नोत कर लीजिए ठीक अब यहां पर एक चीजञ नोट करें का जैसे के आपने दे जो डिवाइडेंड है ठीक है डिवाइडेंड क्या बच्छों हमारे पास लिख लेते हैं 3x to the power 4 minus में 4x cube minus में 3x minus में 1 कोशंट हमारे पास क्या आया बच्छों कोशंट हमारे पास आया है आपका 3x cube माइनस में आपके पास x square minus में x और माइनस में 4 ठीक है बच्छों और रिमेंडर जो आपके पास आया वो यह है नोट करते चलिएगा सभी लोग नोट करते चलिएगा रिमेंडर हमारे पास आया है माइनस में 5 ठीक है अब एक काम करिये अगर मैं डिवाईजर को कोशंट से मल्टीप्लाइघ करो x माइनस वन को छोंट करो कोशंट से मतलब कि 3x cube माइनस में x square माइनस में x माने 4 से और उसमें अगर मैं remainder को add कर दू, add क्या कर दू बच्छो, add में remainder कर दू, तो basically क्या निकल के आएगा, यह आएगा 3x to the power 4, minus में x cube, minus में x square, minus में 4x, फिर यहाँ से आएगा बच्छो, minus में आपके पास 3x cube, फिर यहाँ आएगा हमारे पस कितना, प्लस का हमारे पस x square, और यहाँ से क्या आएगा बच्छो, plus का x, और क्या आएगा, plus का 4, और minus में 5, देखे, यह निकल क्या आएगा बच्छो, अगर मैं इसको करता हूँ, तो यह basically क्या में रहा, 3x to the power 4, minus का x cube, minus का 3x cube, minus का 4 times x cube, minus का x square, plus का x square, cancel out, minus का 4x, plus का x, minus का 3x, और, plus का 4, minus का 5, minus का 1, यह जो basically आया, बच्छो, किसके बराबर आया, यह हमारे आप देख सकते ही, डिवाइडेंड के बराबर आगया, किसके बराबर आगया बच्छो, यह डिवाइडेंड के बराबर आगया, इसका मतलब क्या हुआ, कि डिवाइजर इंटू में कोशन्ट, प्लस में रिमेंडर, डिवाइडेंड के बराबर होता है, यह basically हमन polynomials को अब हम statement के तुर ऐसे समझ सकते हैं कि if px and gx if px and gx are any two polynomials with gx not equal to 0 then we can find polynomial qx and rx such that px equal to gx into qx plus में आपके पास rx where r of x not equal to 0 यहां पर जो rx होता बच्चת यह remainder रोता है जो की यह तो 0 के बराबर होगा यह फिर डिक्री ऑफ आर एक्स्य जो डिक्री यह दो कि बच्चों वह डिक्री ओफ जीएक सन्पार नेशिन और के ठीकर रिवेंडर यह मदें का मोटिए mean डिवाइजर की डिगरी से हमें सा कम होती है ठीक है बचो यह बेसिकलिए हमको निकले कर क्या है यह है डिवीजन एल्गुरिटम पॉर पॉलिनोमस ठीक है बचो समझ में आ गया चलिए तो बेसिकलिए बच्चों अगर मैं बात करों यह डिवीजन अगुरिदम है हाला कि इसके बारे में और भी जाता डिटेल्स में है ना आप क्लास टेंथ स्टेंडर में पढ़ते हैं लेकिन मैंने आपको बेन में में बेसिक आईडिया जो है ना अभी आपको बता दिय लिए वर्ना आपके आपर जो कोशन पूछा जाता है वो रिमेंडर थेयोरम और स्ट्र थेयोरम पर ही पूछा जाता है ठीक है तो और जाथा परिशानी की बात नहीं यह से डिवाइड वाइड करके आपको नहीं पूछेगा बस आपको इतना करना है कि यह आपको सबसे पहली जो धियरोम निकल के आती है बच्छो है आपकी रिमेंडर थियोरम रेमेंटर तेजहारम ईख्षे क्या बोलती है के कोई पॉलिणॉमाल आपके पास पी एकस है जिसकी डिग्रेटर देन और इक्hel टू वन है ठीक है बच्छो कोई पॉलिणॉमाल पीक्स है जि को X minus A से डिवाइड करता हूँ तो जो remainder है बच्छों इस condition पर वो remainder क्या होगा वो remainder बच्छों हमारा P of A के बराबर होगा ठीक है बच्छों किसी P X polynomial को जिसकी degree greater than equal than one है अगर मुझे उसको linear polynomial X minus A से डिवाइड करता हूँ तो हमको जो remainder आएगा वो P A के यहां पर आप देख सकते हैं हमने polynomial को X minus 1 से डिवाइड किया आप आपको ने देखा कि डिवीजन करके आपके पास remainder क्या है माइनस में 5 तो अगर केवल remainder पूस्ता तो क्या पूरा का पूरा डिवीजन अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है आप यहां पर देखे बच्छों आ आपने क्या देखा यह polynomial आपके पास PX है जो कि 3X to the power 4 माइनस में 4X cube माइनस में 3X minus 1 अगर मैं इस polynomial को X minus 1 से क्या करता हूं बच्छों डिवाइड कर रहा हूं तो बच्छों क्या करूंगा X minus 1 को मैंने 0 के बराबर रखा तो यहां से X की value आती 1 तो मैंने X equal to 1 जाकर के polynomial में पूर कर दिया P1 की value निकाली तो P1 equal to 3 into में 1 की power 4 minus 4 into में 1 की power 3 minus में 3 into 1 minus का 1 solve करके कितना आएगा minus में 5 क्या गया बच्छों डायरेक्ट आपके पास remainder निकल करके आगया clear direct बच्छों आपके पास remainder निकल करके आगया तो यही चीर बच्छों में आपको आपको explain कर रहा था कि अगर किसी polynomial को ठीक है अगर किसी polynomial को आप linear polynomial X minus 1 से डिवाइड कर रहे हो तो जो रिमेंडर आएगा X minus 1 के क्या करो factorize करो sorry X minus 1 के 0 fine करो तो कितना है गवन वन को जाकर के पॉल्यों में रख दो तो तो पॉल्यों मिल्यों को जो वैल्यों आई कि वही capture कर लिया मेरी guarantee है कि आपका इस chapter से इतनी बेतरीन पकड़ोगी कि कोई भी आप से कोई भी कोशन पूछे आप तुरंत answer कर पाएंगे clear अब चो चलिए तो इसी बात पर जल्दी से class को एक बार लाइक जरूर से कर देना है जल्दी से class को लाइक कर दो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी चैनल पर सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिए ठीक है बचो चलिए तो बच्छो अब कोशन है find the remainder when x cube minus में x square plus में 6x minus a is divided by x minus से चीके बच्छो divided by x minus a तो क्या करना बच्छो हमें remainder find करना है तो हमने देखा कि डिवाइजर क्या तो रंत डिवाइजर को नोट किया डिवाइजर बच्छो हमारे पास है एक्स माइनस में तो x-1 को बच्छो जीरो के बराबर रखा तो एक्स की वैल्यू आ गई अब x equal to a जाकर के हम अपने polynomial में रखेंगे तो polynomial px equal to x-3 माइनस में ax square प्लस में 6x-a यहां पर आपने x equal to a put किया तो p a equal to a cube minus में a into में a square प्लस में 6a माइनस में a यहां से यह बन गया a cube minus में a cube प्लस में आपके पास 5a cancel out तो हमारे पास remainder क्या आगया बच्छो 5a हमारे पास remainder क्या आगया बच्छो remainder हमारे पास 5a निकल करके आगया note कर लीजेगा ठीक है बच्छो remainder हमारे पास 5a निकल करके आगया clear है सबको समझ में आ गया remainder बच्चों क्या है 5A कुछ नहीं करना जो divisor है जो linear polynomial जो divisor है उसको 0 के बराबर रखो x की value को निकालो polynomial में जाकर के रख दो आपके पास क्या आ जाएगा remainder आ जाएगा अगला question चलिए भई अब एक काम करते हैं करते हैं quiz थोड़ा साप change करेंगे महाल को सारे बच्चे quiz के लिए ready हो जाएए और question आपकी screen पर बच्चो ये रहा polynomial px को अगर मैं divide करता हूँ x plus 2 से तो remainder क्या मिलेगा polynomial px को x plus 2 से divide करेंगे तो क्या remainder मिलेगा चार option एबिटा जल्दी से comment box में आपका answer आना चाहिए comment box पे जल्दी जल्दी सभी बच्चे answer करके बताईए क्या remainder निकल करके आएगा बहुत बढ़िया बेहतरीन बच्चो सभी लो comment box में answer लिकर की बताईए क्या answer आएगा यहाँ पर very good बच्चो जल्दी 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 बहुत बढ़िया सभी बच्चे comment box में answer लिकर की बताईए कर लिया बहुती सिंपल है आपको बस remainder निकाल ला है अगला कुशन बच्चो एक और कुशन है X की पावर 51 प्लस में 51 is divided by X plus 1 अगर इसको बच्चो में X plus 1 दिवाइड करता हूँ तो क्या remainder आएगा जल्दी से comment box में अपना answer लिकर के बताईए बहुती बढ़िया बच्चो जल्दी से comment box में सभी बच्चे तुरंट comment box में आपना answer लिकर की बताएंगे बहुती बढ़िया बहुती बढ़िया क्या बात है ठीक आप्चो बिलकुस सिंपल सा कोशन था आईए बच्छों आप डिस्कस करते हैं को सभी बच्छों ने आंसर कर लिए धेर सारे बच्छों का रिस्पॉंस आ रहा है लेकिन एक बात याद रखिएगा स्टैमिंग मत किया करो केवल केवल ध्यान से कोशन को सौल करो एक बार आएक बार अन्सर लिकर कर की बताओ ठीक अपच्छों चलिए तो यह पॉलीनॉर्य मेरे एकस्फ्लस टू से डिवाइड करना एं डिवाईजर आपके पास तो एकस्फ्लस टू को आपने 0 के बराबर 3 plus में एक सेकेंड मेटा माइन समय टू के पावर 3 माइनस का 3 इन डू में माइनस टू की पावर 2 प्लस में 4 इन डू मैं माइनस टू प्रस में 32 यह से आगए बच्चो माइनस में 8 यह बना 4 3 जैक 12 मैनस का 12 फोर टूजा एट माइनस में एट प्लस में आपके पास 32 चलो 80 20 देखिए को चैसे त्वेल वार एट कितना बन गया हमारे पास 20 28 बन गया तो 32 में फोर आए गया तो आप्शन नमबर डी इसका राइड अंसर एक लेरे क्लियर अप्शन नमबर डी फोर इसका राइड आंसर सबीन आसर किया था बहुत ही बढ़िया वच्छो क्या बात है सब को समझ में आगया कुछ नहीं करना है अपने डिवाइजर को जीरो के बढ़ाबर लुकर एक्स की वैल्यू झाकर के पॉलि नॉमल में रख दो जो वैलू आएगी वो रिमेंडर आएगी यह रिमेंडर की वैलू आ वे यह चोंब के पास रेमेंडर थ्यांट clear है चलिए यह है जादू remainder theorem का अगला question था X की पावर 51 प्लस में 51 इस डिवाइड़ गाई एक्स प्लस वन देंड़ रिमेंडर इज किस से डिवाइड कर रहे है X प्लस वन से डिवाइड करें किसको डिवाइड करें इसको कर रहे है X plus 1 को 0 के बराबर रखोगे तो X की value आएगी minus 1 X की value minus 1 जाकर पुट करोगे तो minus 1 की power 51 प्लस में 51 तो यहां से minus 1 प्लस में 51 equal to 50 आएगा बिटा तो remainder 50 आगे option number Ds का right answer clear बिटाओ जल्दी से बताए option number D अरे भाई बिल्कुल छिंता मत करना है तुरंत यार जल्दी से बार क्लास को लाइक कर दो जिन्हों नहीं भी क्लास को लाइक नहीं किया जल्दी से बार क्लास को लाइक कर दो option number d 50 answer आरे चुटकियों में answer निकल के आ रहा है यार इतने असानी से कुछ पढ़ने को मिलेगा बिलकुल perfect तरीके से समझ में आगे बच्छो बहुत ही बढ़िया अब बच्छो मूव करते है factor theorem पर factor theorem आपकी क्या बोलती है factor theorem का concept बहुत ही simple है बच्छो ध्यान से समझेगा कि भई अगर मैं कोई polynomial आपके पास px है अगर किसी polynomial px को अगर मैं x-a से divide करता हूँ किसी polynomial px को अगर मैं x-a से divide करता हूँ तो remainder क्या होता है बच्छो remainder अगर remainder आपको मालूमें कि remainder होता है p of a और अगर मैं बोलू कि अगर ये remainder आपको 0 मिल जाए अगर ये remainder आपको 0 मिल जाए तो हम क्या बोलेंगे कि X-A is a factor of polynomial PX ये बच्चो एक तरीका हुआ factor theorem को समझने गा कि किसी polynomial PX को अगर मैंने X-A linear polynomial से divide कर रहे है ठीक है बच्चो तो divide करने पर अगर remainder हमको 0 आता है तो हम क्या बोलते हैं कि X-A is a factor of PX ठीक है इससे divide करोगे तो remainder तो PA होगा और PA की value 0 तो हम क्या बोलेंगे X-A को factor बोलेंगे clear हो गया बच्चो चलिए और second अम अगर मैं आप पर बोलू तो second अम क्या बोल सकते बच्चो कि if अगर कहीं पर लिखा हुआ है कि भाई साधान समझेगा अगर कहीं पर आपके पास ये दिया हुआ है कि if X-A simple सा कि seriously लिखा if X-A is a factor ठीक है बच्चो अगर कहीं पर आपको दिख जाए कि X-A factor of PX किसी polynomial PX का factor है simple सा कि अगर कहीं पर लिखा दिख जाए कि X-A polynomial PX का factor है तो इसका मतलब क्या होगा बच्चो कि जो P of A होगा वो 0 के बराबर होगा ठीक है तुरंट समझ जाना है कि अगर X-A is a factor of polynomial PX तो P of A क्या होगा बेटा 0 के बराबर होगा clear है P of A क्या होगा बेटा 0 के बराबर होगा note कर लिजेगा ठीक है P of a 0 के बनाबर ये होती ही बच्चों हमारे पास factor theorem clear है concept समझ में आ गया कहीं पर कोई दिक्कत बच्चों very good चलिए अब बच्चों next में अगर मैं बात करूं question है examine whether x plus 2 is a factor of this polynomial check करना है कि x plus 2 is polynomial का और इन दोनों polynomial का factor है या नहीं तो सबसे पहले अगर मैं देखूं एक polynomial आपके पास P x है जो कि x cube प्लस में 3x square प्लस में 5x प्लस में 6 है ठीक है अगर बच्चों x plus 2 क्या हमारे पास हमें चेक करना है factor है या नहीं ठीक है बच्चों तो x plus 2 को आँवगार आपने 0 के बराबर रखा तो x की value कितनी आती है minus में 2 x की value कितनी आती है minus में 2 minus की 2 के value को जाकर के polynomial में रखो P minus 2 की value को देखते हैं में minus 2 का whole cube Plus में 3 into में minus 2 को whole square plus में 5 into में minus का 2 plus में 6 तो basically क्या बना minus का 8 plus का 12 minus का 10 plus का 6 तो क्या बन गया बच्चो यहां से यहां से बन गया आपके पास plus 10-10 equal to zero ठीक है बच्चो मतलब की x plus 2 वराबर 0 इससे डिवाइड कर रचेक्टर चेक करना है तो x plus 2 को 0 के बरब रखा तो x के लिए minus 2 अब x equal to minus 2 polynomial में रखा तो polynomial की value 0 आ गई this will implies that x plus 2 is a factor of is a factor of polynomial px px polynomial का factor है दूसरा polynomial को माल लो qx माल लिया जो कि हमारे पास क्या है 2 x plus में 4 तो अब x equal to minus 2 अगर आप यहां पर put करोगे तो q minus 2 कितना आएगा 2 in 2 में minus 2 plus में 4 यह भी आगए 0 इसका मतलब क्या बच्चो x plus 2 is a factor of qx is a factor of qx ठीक है बच्चो x plus 2 qx का भी एक factor है यह बच्चो हमारे पास complete हुआ simple है clear तुरंट रखो x plus 2 को check करना है तो x plus 2 को 0 के बराबर रखा x की value आई अब उस x की value को polynomial में रखके चक्करों अगर हमारे पास polynomial के value 0 आ गई तो हम बोलेंगे factor है कौन factor है x plus 2 factor है चीक है चलिए यह चीज़ नोट कर दीज़े बच्चो clear है जल्दी से note करते जाना और class में अगर जिन बच्चों ने like नहीं किया वो अभी जल्दी से class को like कर दीज़े ठीक है बच्चो चले बच्चो अब तुरंट move करते हैं अपने next question क्यों find the value of k if x minus 1 is a factor of 4x cube plus में 3x square minus में 4x plus में k हमको क्या बच्च करनी बच्चो k की value को find करना है question में बोलना है कि x minus 1 is a factor of this polynomial बच्चो polynomial को note करो px equal to हमारे पास क्या है 4x cube plus में 3x square minus में 4x plus में की यह आपके पास क्या है बच्चा polynomial given है क्या given है अच्चो polynomial आपके पास given है अब अगर हमें given है कि x minus 1 is a factor of px यह given है बच्चा factor of px x minus 1 polynomial का factor है तो इसका मतलब क्या होगा इसका मतलब यह होगा कि भई x minus 1 factor है x equal to 1 रखोगे तो p1 equal to क्या आएगा 0 आएगा और p1 निकालो बच्चो तो p1 की value कितनी आ रही है 4 into में 1 की power 3 plus में 3 into में 1 की power 2 minus में 4 into में 1 plus में k equals to 0 solve करते हैं तो आगे है बच्चे यहां से कितना 4 plus 3 minus 4 plus k बराबर 0 4 से 4 cancel k की value minus में 3 क्या आगे बच्चो k की value minus में 3 तो बच्चो हम से पूछा था find the value of k तो k की value बेटा क्या निकल के आ गई k की value आपको यहां पर minus में 3 निकल के आ गई ठीक है अच्चो समझदार हो एकदम बढ़िया तरीके समझ में आया की नहीं आया समझ में आया तो जल्दी से एक बार लाइक ठोक दो क्लास को के की value minus में 3 बच्चो निकल करके आ गई ओके बहुती बढ़िया चलिए नोड करते चलिएगा बिलकुल बातचीत नहीं करेंगे सिर्फ और सिर्फ concept पर focus करूंगा मेन मेन जल्दी जल्दी सभी चीटों को आपको explain करूंगा तो आपको इस lecture को एक बार आपने देख लिया न तो पूरा का पूरा आपका मान के चलिए 70% chapter आपका finish है 70% chapter आपका finish है और अगले lecture को देख लिया तो 100% आपका पूरा का पूरा chapter finish है जल्दी से बच्चों देख लो clear है के की value माइनस में 3 निकल की आएगी ठीक है चलिए अगला question अब बच्चों बात करेंगे factorization पर factorization of polynomial और factorization of polynomial हम किस polynomial की बात कर रहे है start करेंगे बच्चों quadratic polynomial के factorization से तो quadratic polynomial का factorization के बच्चों अगर मैं बात करूँ सबसे पहले ध्यान से समझेगा कि जैसे कि एक polynomial है by splitting the middle term हमें middle term को split करके factorization करना है आई ये देखते है ध्यान से समझना काफी सारे बच्चों में फस्ते है important है ध्यान से समझना 6 x square plus 17 x plus में 5 आपको करना क्या है बच्चों x square का जो coefficient है जो कि 6 है और जो constant term है 5 साइन से मतलब नहीं यहाँ पर plus का sign है माइनस का sign कोई फर्क नहीं पार नहीं पार नहीं बच्चों 6 और 5 का product करोगे तो कितना आएगा 6 x 5 आएगा आपके पास 30 और फिर देखो को यहाँ पर sign कॉंस है constant term के पहले sign है प्लस का तो हमें बच्चों ऐसे दो numbers find करने है जिनका product 30 हो और जिनका sum क्या है बच्चों 17 के equal आ जाए sum क्या हो जो middle term हो जब plus का sign हो तो sum बोलेंगे अगर माइनस का sign हो तो तो negative बोलते है ठीक है बच्चों चलिए तो तो तुरंत आपके दिमाग में आएगा कि भाई सर एक कॉल टू आप 15 ले लो और बी कॉल टू आप 2 ले लो तो 15 और 2 के हमें एकसे प्ลस में 2 X Plus में 5 यहांद से बच्चों देखो यहांद से 3 एक्स को कॉमन लोगे तो आए का 2,, टू एकसे प्लस में 5 यहां से प्रस का वन कॉमन लिए तो आगे 2 extra प्लस में 5 अब यह दो common factor मैं से यहांसे अलग कर लो तो 2X से प्रस में 5 आया एंड 3X से प्रस में 1 आया तो ये बच्छो हमने factorization कर दिया क्या कर दिया बच्छो ये हमने factorization कर दिया आया समझ में ये बच्छो मैंने factorization कर दिया अगर किसी भी बच्छो को factorization में problem है specially इस type के factorization में problem है तो comment box में मुझे लिख करके बताईएगा कि सर जी मुझे factorization में problem है मैं spatial lecture मनाऊंगा आपके लिए जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ यही बताऊंगा कि कैसे middle term को हम factorize करते हैं कैसे middle term को हम factorize करते हैं specially यही चीज़ बताऊंगा तो सभी बच्चे note करिए तो एक्स प्लस फाइव इंटू में 3X प्लस वन यह समझ में अगर नहीं समझ में आयों को जरू से बताना ठीक है बच्चों चलिए यह पहला कोशन complete होता है अगला कोशन बच्चों 12 एक स्क्वाइर माइनस में 7X प्लस में बच्चों इसको भी बच्चों क्या करना क्यों है बच्चों मिडल तर्म कि यहवल सेवन को देखना साइन को छोड़ देना सैवन आ गया तो बच्चों बताये क्या रिकान निकल के आएगा एक वर्टु थृ ले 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 लिए इक वर्टु फ़र ले ल बीक पल टू थी ले लो आज़ो तो बनेंगे ट्वैल एक्स स मैनस में वन माइनस का बन कॉवन लिया तो आगा 3x मैनस में वैं फेक्टराइस कर दिया बच्छों तो 3x-1 एक फेक्टर हो गया एंड 4x-1 दूसरा फेक्ट है ये बच्छों हमारे पास factorization आ गया, clear है बच्छो, यह हमारा पास factorization निकल के आ गया, ठीक है, यह हमारा पास बच्छो, factorization निकल करके आपका आ गया, चलिए, ओके, note कर लिजेगा, 12x square minus 7x plus 1 का factorization आ गया, 3x minus 1 into में आपका 4x minus 1, चलिए, अगले इस पे move करते हैं बच्छो, अगला question क्या है, 2x square plus 7x plus 3, इसको factorize करें, क्या करोगे बच्छो, 2 और 3 का product किया, तो 2 into 3 क्या मिलता है, 6 मिलता है, और पीच में है plus का sign यहाँ पर, तो हमें ऐसे दो numbers find करने हैं, जिनका product क्या हो, 6 हो, और जिनका sum क्या हो, बच्छो, middle term यानि की आपके 7 के बराबर, तो मतलब कि यहाँ पर कैसे split करोगे, 2 times x square plus में, 6x plus में, x plus में 3, यानि की, equal to 6 ले लो, और 2 equal to 1 ले लो, तो आपका answer आजाएगा, clear है बच्छो, चलिए, तो यह बना 2x को कौमन लिया, तो यहाँ से आगया, बच्छो, आपके पस x plus में 3, प्रस में 1 कौमन लिया, तो आगे x plus में 3, तो फेक्टर आगे x plus में 3, और आपके पास 2x plus में 1, चलिए, ठीक है बच्छो, x plus में 3 and 2x plus में 1, लोड कर लिए बच्छो, x plus में 3 and 2x plus में 1, factor निकल करके आपको आगये, clear है, जल्दी से बच्छों बताई, समझ में आया की निया, comment box में आप सभी अपना answer लेकर के बताईए, बहुत बढ़े, काफी सारे बच्छे है, comment box में अपना answer लेकर के बता भी रहे, तो x plus में 3 into में आपके पास 2x plus में 1, यह हमारे पास बच्छो, factor निकल के आगया, अगले question पर move करते है, 6x square प्लस में 5x minus में क्या है बच्छो, आपका 6 है, अब देखिएगा, 6 into में 6, क्या बनता है बेटा, 36 बनता है, और sign क्या है minus का, तो दो numbers ढूंड़िए, जिनका product 36 हो और जिनका difference क्या हो बच्छो, middle term 5 के बराबर हो, तो a equal to आप 9 ले सकते हो और b equal to आप क्या ले सकते हो 4, तो बन जाएगा 6x square प्लस में 9x minus में 4x minus में 6, तो 3x common लिया तो बनेगा 2x plus में आपके पास क्या, बनेगा 3, minus में 2 common लिया तो बनेगा 2x plus में आपके पास 3, तो factor बन ये factor निकल करके आगया, clear बच्छो, ये factor हमको निकल करके आगया, 2x plus में 3, into में आपके पास 3x minus में 2, अगला है बच्छो, 3x square minus में x minus में 4, तो इसके factorization को आपको homework के लिए दे रहा हूं, खुद करना है, इसके factorization को homework के लिए दे रहा हूं बच्छो और खुद करना है, ठी factorization, अब ये वाला पार्ट बच्छो में अब आपको next video जो आएगी, जो हमारी next video आएगी, उसमें में बच्छो, cubic polynomial को factorize कैसे करते हैं, वो आपको मैं बताऊंगा, ठीक है बच्छो, तो सारे बच्छे बिलकुल ready हो जाईएगा, चलिए, तो बच्छो एक काम करते हैं, आज को पसंद आई है, तो आपको doubtnet के English Medium वाले चैनल 910 CBSC चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल नहीं भूलना है, और class को like जरूर से करें, अपने friends के साथ में share जरूर से करें, मिलेंगे अपनी next class में, और तब तक के लिए goodbye to all of you.